हेलो स्टुडेंट्स वेलकम टू सीपियस ऑनलाइन क्लासेज आज की इस क्लास में आप लोगों का बहुत-बहुत सवागत है स्टुडेंट्स आज की क्लास में हम बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक को कबर करने जा रहे हैं इससे पहले आपने दो टॉपिक पढ़ा इस इस चाहिए और आज का यह थर्ड लेक्चर जो है हुमन रेप्रोडक्शन में घ्यमिटोजनेसिस यह थर्ड लेक्चर है हमारा और इसमें हम घ्यमिटोजनेसिस टॉपिक पर डिसकस करेंगे इस बात मैं आपको बदा दूँ अपसे जो भी आपको क्लास मिलने वाली है उसम सारी चीजें पढ़ाई जाएंगी सारी चीजों की कनेक्टिंग रिफरेंसिंग रहेगी टॉपिक की पर सिब्यसी ने एक नया सेलबस जो है लांच किया है बनाया है तो उसमें कुछ बहुत सारे चैप्टर बहुत सारे टॉपिक को स्किप कर दिया है तो हम वो सारे टॉप ने नए syllabus को दिया है तो उस नए syllabus के recording हमने जो इस chapter में दो टॉपिक पढ़ा है वो अल्रीडी इंक्लूड है और आज का ये थर्ड टॉपिक गमेटोजेंसिस तो सीधी वहांसा में आप जानों कि अब जो भी आप सीखने वाले हो वह सीखने वाले हो वह सीखने वाले हो तो ड गयमेटोयबि it जैनेशजिग जणरेट बन अ बनना Gedanken का अ ऐसे जिस्में गयमेटोय भने गैयमेटोयचिज को कया कहते हैenne तो गयमेटोय जनेशिटिशवाले एक। जितने घक्स ब्रेपोर्डूजिग उर्गोणिसमीनुस ये उफ्य।े लग्स लंत Quick शै 앞에 नेनेशिक जन में गैमेट बनते हैं और गैमेट हमेंसा क्या होते है ए एक सप्रमेटो जैनेसिस ठीक है इस में और दूसरा हम को कि मेल में देखने को मिलता है हम को काने देखने को मिलेगा मेल में करमेटोजनास यानि Ama तो अब हम सबसे पहले आज के लेक्षरμεं स्पर्मेटो जेनास को कबर करें गेंके यह टॉपेक logging आपके लिए जानना बहुत जरूरी है एक्जाम से यहां से कुश्यन बनते ही बनते हैं हर साल ठीक है तो अच्छा से पैनल ले लिजिए नोट्स उठाइए और अच्छा से नोट करते हुए चलिए सारे पॉइंट को समझिए जहां अब हमको बताते रही हो तो स्टार्ट करते हैं हमारा ज यानि बनना यहनि इतस्तार ऑस्पाम बनने की जो प्रॉससस हुफामड भी जैनट फॉर्ट है सिक में मेड में में मेल में स्पंब बने की रॉक्षिस को ही क्या कैते हैं ऑच्छा यह बनता कहा है यह अई यह हमारा टेस्टी इस अनल ना प्रमेंश औरaci ce ठीक है तो टेस्टिस के अंदर जो structure है एक semi-ferrous tubal तो semi-ferrous tubal के अंदर ही बनते हैं क्या? स्पम ठीक है और यह कब बनते हैं? It's begin at puberty यह puberty में जैसे maturity आती है ठीक है? Sexual character develop होते हैं तो spermatogenesis यानि स्पम का बनना start हो जाता है और कब तक बनते हैं? continue throughout the life और यह पूरी जीवन भर बनते रहते हैं यानि स्पम बनने की process पूरी life चलती है puberty से start होगी पूरी life चलती है ठीक है student? चलेगा पर ogenesis में असा नहीं होता we will discuss in ogenesis की उसमें throughout the life नहीं होती है ठीक है? अब बात करें कि यह जो स्पर्मेटोगनेसिस की process है तो हमने आपको बता है जो सेमनी फेरस्टूबल है सेमनी फेरस्टूबल के अंदर उसका structure सेमनी फेरस्टूबल का टीरस लेंगे तो वहाँ पर एक special cell मिलेगा जिसको हम लोग कहेंगे primordial germ cell जो कि diploid होता है या आप spermatogonia कह लीजिए सीधे spermatogonia कहना ठीक नहीं है तो आप पहले बोली primordial germ cell ठीक जब वो differentiate होके फिर क्या बनाएगा spermatogonia बनाएगा कोई दिक्कत चलिए primary germ cell जो है यह कहाँ पर है सेमनी फेरस्टूबल के अंदर सेमनी फेरस्टूबल के अंदर primordial germ cell है यह spermatogonia है तो अब समझो ना कि सपोज करो कि हमने सेमनी फेरस्टूबल के अंदर विजिट किये और हमने वहाँ पर primordial germ cell को देखा और जो कि diploid है होता क्या है कि स्टूडेंट कि यह जो spl है यह при необходимо होता है तो यह mitosis तरीके से divide होता है normal divide mitosis थोड़ी दर के लिए समझना कि जब 2 N से 2 N बनता है या यन से यन यन बनता है तो यह दोनों कंडीशन क्या है mitosis की है पर फ्रूनेट जब 2 यन से N बनते हैं और फिर अगेन एन से एन एन बनते हैं तो आप समझेगा कि इस वाले step को meiosis first और इस वाले step को meiosis second कहते हैं यह चीज़ याद रख लेना आपको ठीक है तो finally एक mother cell से जो है four daughter cell बनते हैं यह meiosis की condition है ठीक है वो क्या करता है वो फिर से division करता है और फिर से spermatogonia बनाता है मतलब फिर से यही वाला cell बना देंगे मतलब spermatogonia बनाएं प्राइमोडियल जर्म सेल में division होने से जो cell बनेगी उसका नाम है spermatogonia जो की deployed है और वो दो cell बनेगे जिसमें से हम उन cell को एक को type A कह सकते हैं दूसरे को type B तो कुछ cell यानि आप कह लिजी कि type A वाला cell है वो again divide होकर कि spermatogonia बनाएगा मगर कुछ cell जो बचे हुए कुछ cell है यानि जो type B है वो cell mitosis करेगा और फिर से 2 cell बनाएगा जब mitosis करेगा तो उसमें यानि type B यानि spermatogonia में जब mitosis होगी तो क्या बनाएगा दो cell बनाएगे और आपको में बताद हो कि यह जो cell बनेगा इसका नाम होगा प्राइमरी स्पर्मेटो साइट्स में meiosis होता है जब meiosis होगा तो डेफिनिटल यह टू यह है तो यह क्या हुआ होगा कहिँछ यह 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 ओड होगा सिंपल येन यहां होगा और फिर यहन से जब मियोसिस सेकंड हुआ तो मैं क्या बताए फिर से ये न ये बना होगा तो यह चीज़ समझो प्रामर्य स्काइब चाहिए जो डिपलाइड तो यह यन यन बन चुका है तो यन से अगेन यी तो बनते हैं है आमने आपने अभी बताया तो इसमें जब इंगर से सेकेंड हुआ तो जो क्या बना स्परमेतिस बना जो की deployed है स्पर्मेटिट्स बना एक स्पर्मेटिट्स का स्टक्चर देखेंगे तो आपको इस तरीके से मिलेगा यह को वाले स्पेरिकल स्टक्चर जिसमें मैटो कॉंडिया है न्यूक्लिय से गॉल जी बोडिया और इस सबसे इंपॉर्डेंट क्या सेंट्रियोल है तो यह जो यह स्पर्मेटिट्स की तो स्पर्मेटिट्स का अब बना अब स्टूर्ट यही स्पर्मेटिट्स मिच्योर होता है डवलप होता है और साथ-63 होता है बुकों में लिखते भी देता है एक और फेज, डिफ्रेंशियेशन फेज, तो डिफ्रेंशियेशन होता है, तब यही वाला सेल इसमें convert हो जाता है, इस तरीकी के सेल में modified हो जाता है, मतलग इससे अगर दो सेल बने तो डेफिनेटली इससे भी क्या बने होंगे, फाइनली द मदर सलसे primary's spermatocyte से, सै हम को कितने मिलने वाले हैं, वो 2 primary's spermatocyte से कितने स्फorem waffle sau जोह मिलेंगे तो यह clos no genesis कहलाता है К्या कहलाता है Spermeogenesis ठीक है यह spermio genesis है और यह spermato joha का ही नाम क्या है sperm इसी को आप spermato joha को यह sperm तो sperm बनने की जो process है उसी का क्या नाम है spermato genesis अब इसको थोड़ा सा यहां से देखते हैं कि भाई यहां पर क्या हुआ रहा है लेकिन अभू Wash ум से से फोले क्या है अभी यहाँ पर यहां पर यहां Sig यहां पर अली ए हम एग डिस बन गया, टो यहां फिया फिक है टो यह से नॉर्मली यह तू यह से यहां secondy spermatocyte بنने की जो process है हमने इसको नाम दिया क्या कि 2N से N तक का बनना यानि primary spermatocyte meiosis हुआ है और इसके बाद secondy spermatocyte का बनना तो इसको हम लोग growth phase में consider करेंगे कहीं कहीं क्या हो रहा है कि हमारे जो sperm है वो grow कर रहे है number उसके बढ़ रहे है वह सेल का नंबर में बढ़ना है ना ठीक है तो यहां भी ग्रोथ फिज हो गए दूसरी चीज क्या हुआ ति जैसे मियों से सेकंड फिनिश होई तो उसने क्या बनाया स्पर्मेटिट बनाया और स्पर्मेटिट से ले करके स्पर्मेटिट्स से ले करके यह सारी बाते जो हैं यहां पर कहां तक स्पर्मेटो जो अब अनने तक या स्पर्मेटिट्स को मैचोर होने तक डवलाप होने तक डिफ्रेंशियोट होने तक यह वाला जो फेज है वो क्या है मैचूरीशन फेज है तो बेसिकली तीन ही फेज है पर बुकों में कभी कह भी लिखता है एक और फेज है डिफ्रेंशियेशन जो इसका इसमें करवाती है ठीक है तो आप समझेगा कि there are three major phases जिस में spermatogenesis process complete होती है तो this is all about spermatogenesis ये spermatogenesis के बारे में student इसको अच्छे से note down कर लिजिए screenshot ले लिजिए और इसको एक बार revise कर लिजिए anxiety book से एक बार पढ़ लिजिए कोई confusion हो तो आप group में share करिए मिलते हैं next वीडियो में तब तक के लिए धन्यवाद